नमस्कार आप देख रहे हैं मीडिया हंडिट न्यूज ग्राम पंचैत का चुनाब जीतने के बाद जनता में खुसी की लहएड बिलाग दडरॉल से ग्राम पंचैत रेवा से प्रधान चुने जाने को लेकर धर्मिंद कुमार यादर ने की खुसी जहेड हमारे समबादता रिवास समने की उनसे खास वाच्ची जो है वो रिवा विकास खंड दडरॉल का एक ग्राम पंचैत है यह और यहाँ पर जीत के बाद कैसे हर्थ उल्लास से लोग खुसी मनाते हैं उस आज खुसी में हम सामिल हुए हैं मेडिया हंडिक की टीम आज परताल करेगे उस चुक चीतने के बाद क्या खुशाली होती है उससे हम आपको रूब रोकर आएंगे हमारे समच एक बाबाजी बढ़ें बाबाजी कहां के निवासी है इसी गाउं के अच्छा गाउं का नाम यह गाउं रेभा है तो बाबाजी क्या नाम है आपका श्योकमार सिंग यादो अच्छा ने तो भरपूर सयोग भरपूर उल्लास के साथ में अब बढ़िया मतों से हम तो पूरे गाउं का आभार वेक्त करते हैं तो दत्रॉल जो था जहां पर कांटिंग हो रही थी सबसे पहले प्रतियासी हैं जहां आज हम मौजूद है अब हम बात करेंगे ऐसे वक् बताना चाहेंगे बया क्या नाम है आपका मारा शिप्षंकर यादव यादव जी एक जानकारी साहिए किस तरीके के महसूस करते हैं बहुत अपार खुसी है मैं तो अपार खुसी है यहां पे वाकई यहां की खुसी देखकर मुझे भी खुसी का महौल लग रहा है अब हम उन से बात करेंगे जो प्रधान के प्रधान पती हैं प्रधान पती से दिकास के लिए जंता हर वार अपना महौल बनाती है जंता उसको चुनती है जिसको चुनना चाहिए वाकई जंता का विश्वास जीत कर यहां पर यह पहुंचे हैं प्रधान पती प्रधान पती जी क् दर्मेंद कुमार यादो यादब जी कैसा आप मेशिच कर रहे हैं? खुसी का माहौल क्या जन्ता के साथ करेंगे कुछ सबकुत तन्मन धन से जो भी होगा जन्ता के साथ रात दिन कदम से कदम और कंदा से कंदा मिला करके जनता के साथ में चलने के लिए तैयार हैं जनता ने जो हमको खुशी दी प्यार दिया इसके लिए मैं जनता का बहुत बहुत आभारी हूँ और कदम से कदम कंदा सकंदा और कदम से कदम साथ मिला कर जनता के लिए मैं बचन बद्द बादा करता हूँ रात्ति का 12 वजा हो और चौन दिन का 12 वजा हो मैं उसके लिए संपूर्ण सयोग करने के लिए तयार हूँ जैसा कि आपने देखा आप मीडिय हंडिड की टीम आपको दिखाएगी जो आपने पहली वार देखा होगा कि लोग बादा करते हैं जीतने से पहले हमारे इंट्रोपे बे आते हैं जीतने से पहले लेकिन एक व्यक्ति ने ऐसा बादा किया है जो जीतने के वाद वाकई पांस साल उमीद खरे उत्रें और जन्ता के कदम से कदम मिला के चलने वाले वेक्षिसे आज मेरा पाला पड़ा है मेरी टीम भी बहुत हर सुलास के साथ इनका बहुत भूत धन्यवाद अदा करेगी इस तरीके से अगर यहीं महाल इस तरीके से रहा तो हो सकता है एक जगह ही प्रधानी रुकना चाहेगी अब हम बात करेंगे हेड मास्टर अब हम उनसे बात करेंगे जो उनके पिताजी हैं जिनकी पुत्र बदू ने इलक्षन जीता है और उन्होंने अपने पाँ अपनी पूरा जीवन अपना पूरा जीवन सिच्छा में ही गुजार दिया बच्चों को सिच्छित करने में वो है हेड मास्टर मास्टर साहब ये बताना चाहेंगे आपको कैसा महसूस हो रहा है आपने पूरी जीवन बच्चों को सिच्छा दिये तो उसके बारे में क्या कुछ आज कहना चाहेंगे हमें तो आज बड़ी भारी खुशी ये मालूम हो रही है कि लोग हिंदू मुसल्मान से नफरत करते थे लेकिन आज मुझे ऐसा माहावल मालूम हो रहा है कि हम हिंदू और मुसल्मान सब एक हो करके एक मंच पर आए और सबने लोगों ने बोट डाला और हमको विजय प्राप गड़ने नपाई यह मुझे अपार खुशी है आईसी खुशी मैंने आद तक नहीं देखी है आज मुझे बहुत अच्छा लगा कि आज वाकई हम इस हमाज में इस गाम पंचायत में आये वाकई सिच्छित लोगों के बीच बहुत अच्छा लगा में चीज यह है कि एक सि अच्छा दे हिंदू मुस्लिम सिक्षाई कुछ नहीं राजनीतु को बीच में ना रखते हुए उन्होंने न्याय के सीड़ी पकड़ी है न्याय के सीड़ी पर ही आदमी को चलना चाहिए और अब जनता जो है वह भी खुशाल है और यहां के लोग भी खुशाल है मीडिया हैंडर के लिए सा जहां पुर्थ सुभान चुरी बास था